को बताना चाहूँगी कि हमारा एसएससी सीजीएल 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है, वो बहुत ही नॉमिनल फ़ीस पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड जून से ये जो प्रोग्राम है, ये स्टार्ट हो रहा है। थर्ड जून से ये स्टार्ट हो रहा है बहुत ही नॉमिनल फ़ीस पर और इस प्रोग्राम की एक बहुत ही बड़ी खास बात होती है कि इसमें बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल होता है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है वो एग्जैक्टली सारा कुछ जो है उसमें दिया होता है। वीडियोस, पीडीएफ, यूनिट टेस्ट सारी चीजें जो हैं, current affairs for the last one year before the exam, hundred full length test year one के लिए बिल्कुल TCS Pattern पर ये सभी चीजें जो हैं वो इसमें कवर्ड होंगी। तो बिना समय गंवाए आप जल्द से जल्द इसे ज्वाइन करें। मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि हमारा एसएससी सीजीएल 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है, वो बहुत ही नॉमिनल फ़ीस पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड जून से ये जो प्रोग्राम है, ये स्टार्ट हो रहा है। थर्ड जून से ये स्टार्ट हो रहा है बहुत ही नॉमिनल फ़ीस पर और इस प्रोग्राम की एक बहुत ही बड़ी खास बात होती है कि इसमें बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल होता है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है वो एग्जैक्टली सारा कुछ जो है उसमें दिया होता है। वीडियोस, पीडीएफ, यूनिट टेस्ट सारी चीजें जो हैं, current affairs for the last one year before the exam, hundred full length test year one के लिए बिल्कुल TCS Pattern पर ये सभी चीजें जो हैं वो इसमें कवर्ड होंगी। तो बिना समय गंवाए आप जल्द से जल्द इसे ज्वाइन करें। मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि हमारा एसएससी सीजीएल 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है, वो बहुत ही नॉमिनल फ़ीस।
Hello everyone, my name is Mansi Bhanot. स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस सेशन में जनरल अवेयरनेस में। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम वन टू फिफ्टी क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपको ये टेली करके रखना है कि कितने क्वेश्चंस आप सही कर सकते हैं, ठीक है। जितने नेगेटिव मार्किंग्स होंगी प्लीज उस पर ध्यान जरूर दीजिएगा। आपको इस सीरीज के जरिए ये तय करना है कि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इतने पक्के हो जाएं कि यहाँ पर इन सेट्स में 50 में से 50 मार्क्स अटेन कर सकें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। पहला प्रश्न देखिए, पहले प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है, Which radioactive element are used in heart pacemakers? तो हार्ट पेसमेकर्स में कौन सा रेडियोएक्टिव तत्व इस्तेमाल में लाया जाता है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर है प्लूटोनियम। ओके, तो प्लूटोनियम का इस्तेमाल जो है किया जाता है। यहाँ पे आप रेडिएशन सिंबल देख सकते हैं, इस तरह से रेडिएशन सिंबल होता है, क्यूरी से इसको डिनोट किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। प्लूटोनियम 238 का इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर दो, Jambughoda wildlife sanctuary is in which state? तो कौन सी स्टेट में ये जम्बू घोड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो स्थित है? तो ये सिचुएटेड है गुजरात में। तो चलिए आइए यहाँ पर लोकेशन में देखते हैं। अगर बात करें जम्बू घोड़ा की, आप प्लीज मैप पर मत जाइएगा, आप फोकस यहाँ पे गुजरात पे कीजिएगा। गुजरात में जम्बू घोड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप देख सकते हैं, ये पर्टिकुलर एरिया में यहाँ पर सिचुएटेड है। ओके, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये जम्बूघोड़ा तहसील जो कि साउथ सेंट्रल पार्ट है गुजरात का, काठियावाड़ गिर का जो एरिया है, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पे पाए जाते हैं, वहाँ पर ये लोकेटेड है। यहाँ से अगर वडोदरा की बात की जाए तो 70 किलोमीटर की दूरी पे वडोदरा है और यहाँ पे आसपास के एरिया में अगर बात की जाए पावगढ़, इसके अलावा चंपारण, ये बहुत ज्यादा जो है important prominent tourist places situated हैं, ये ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की यहाँ पर बात कीजिए। लेक बैकल, बैकल लेक आपको बतानी है, बैकाल लेक जो है किस कंट्री में सिचुएटेड है? तो ये लेक जो है ये रशिया में सिचुएटेड है। अब यहाँ पे मैप में आप देख सकते हैं ये एक बहुत ही प्राचीन लेक है और माउंटेनियस जो एरिया है रशियन का, साइबेरिया का, जो मंगोलियन बॉर्डर को शेयर करता है एरिया, वहाँ पर जो है ये सिचुएटेड है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, ये डीपेस्ट लेक है पूरे विश्व की, ठीक है, डीपेस्ट लेक पूरे विश्व की आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा इसके आसपास का जो एरिया आप देख सकते हैं, साइड की जो बाउंड्रीज हैं वो एक हाइकिंग पाथ डेवलप करती है, ठीक है, हाइकिंग पाथ। और इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है ग्रेट बैकल ट्रेल, तो ये इसको बोला जाता है, इसके आसपास का जो हाइकिंग पाथ है, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज है, ये विंटर टाइम में आइस स्केटिंग और डॉग स्लेडिंग के काम में आता है इसका एरिया। चलिए अगला क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, independence day. Independence day Myanmar को आपको बताना है कब इसको सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसको 4 जनवरी को मनाया जाता है, आपको ध्यान में रखना है। नेशनल हॉलीडे के रूप में म्यांमार में इसको जो है स्थापित किया गया है। म्यांमार का इंडिपेंडेंस अगर ब्रिटिशर से पूछा जाए तो ये 4 जनवरी 1948 में डिक्लेयर हुआ था, तब से ये मनाया जा रहा है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 5, who is the chairman of Hindustan Petroleum Corporation of Limited, HPCL के चेयरमैन आपको बताने हैं, अध्यक्ष इनमें से कौन है? तो इसका सही आंसर है ए मुकेश कुमार सुराना। तो ए जो है इसका सही आंसर है, एकदम सही। तो इन्होंने जो हाल ही में चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का पद जो है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड में ग्रहण किया है और ये इफेक्टिव रहा है अप्रैल 1 2016 से, ये आपको ध्यान में रखना है। इससे पूर्व अगर बात की जाए तो ये सीईओ रह चुके हैं प्रा-, प्राइज पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के। अब प्राइज पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन क्या है? ये एक सब्सिडरी है एचपीसीएल की। तो तब जो है ये सीईओ उसमें रहे, 2012 ऑनवर्ड्स उसमें रहे थे, उसके बाद अब 2016 ऑनवर्ड जो है चेयरमैन है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has become the new chairperson, नए चेयरमैन आपको बताने हैं सीबीएसई के। सीबीएसई के नए चेयरमैन का नाम आपको बताना है, मनोज आहूजा जो है इसका सही आंसर है। हाँ जी, ओके, तो ये इसका सही आंसर है। एक चीज ध्यान में रखिएगा, जितने भी फैक्चुअल क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं, आपको लगता होगा कि मैम इतनी डेट्स कैसे याद रखी जाए। देखिए आपको एग्जैक्टली ये नहीं होता कि सभी डेट्स याद रखनी पड़े, बट क्या होता है जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितने क्वेश्चंस आप डेली बेसिस पर देखेंगे, करंट अफेयर्स जितना रिवाइज करेंगे, उससे क्या होगा आपको याद नहीं रखना पड़ेगा, आपको कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में ये चीजें स्टोर होनी अपने आप शुरू हो जाएँगी, तो उसकी चिंता मत कीजिए, ठीक है। डेली प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है, याद करने की जरूरत नहीं होती। ओके, चलिए मनोज आहूजा इसका सही आंसर है। तो मनोज आहूजा कौन है? आईएएस अधिकारी हैं, इनको सीबीएसई का जो है चेयरपर्सन के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। किसकी पोजीशन को इन्होंने रिप्लेस किया है? तो अनीता करवाल को रिप्लेस करके ये नियुक्त हुए हैं। और मनोज आहूजा जो है वो 1990 के ओडिशा कैडर के आईएएस अधिकारी हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। स्पेशल डायरेक्टर हैं ये Lal Bahadur Shastri national academy of administration के, ये ध्यान में रखिएगा। अब देखिए मेजर चैलेंज जो इनके सामने आएगा वो है 10वीं और 12वीं की इस साल की परीक्षाएँ कराना, जैसे कि आप जानते ही हैं। तो चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर 7, निम्नलिखित शासकों में से किसको कवियों का राजा कहा जाता है? तो इसमें से सही आंसर आपको बताना है, समुद्रगुप्त जो है इसका सही आंसर है, ध्यान में रखना, इनको किंग ऑफ पोइट्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, Maharana Pratap the invincible warrior, invincible warrior, ये आपको बताना है किसके द्वारा ये पुस्तक जो है ये लिखी गई है। तो ये रीमा हूजा के द्वारा लिखी गई है। यहाँ आप तस्वीर में देख सकते हैं, ये नई बुक महाराणा प्रताप के ऊपर जो लिखी गई है, ये बुक जो है इनविंसिबल वॉरियर रीमा हूजा के द्वारा लिखी गई है। इसमें महाराणा प्रताप की पूरी लाइफ, उनके बैटल्स राजपूत वॉरियर के रूप में, स्पेशली जो हल्दी घाटी की लड़ाई है उसके बारे में विशेष रूप से जो है सारी चीजें इसमें मेंशन की गई है, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। चलिए अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेघालय प्लेट्यू, ये आपको बताना है किसका एक अभिन्न अंग है। सभी क्वेश्चंस ट्राई जरूर करते रहिएगा। तो ये पेनिनसुलर प्लेट्यू का प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है, ये आपको ध्यान में रखना है। नॉर्थ ईस्टर्न साइड में ये लोकेटेड है, ये भी ध्यान में रखिएगा। इंडियन पेनिनसुलर का ये एक एक्सटेंशन है मेघालय प्लेट्यू। ओके, तो ये आपको ध्यान में रखना है। सेडिमेंट्री रॉक्स पर है ये, सेडिमेंट्री रॉक्स का कॉम्प्लेक्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? आज के क्वेश्चंस में सबसे आसान क्वेश्चन अगर कोई होगा तो वो यही होगा, ठीक है। तो डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन से क्या होता है? तो गोइटर होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। गले का जो है, अ, एक्सटेंडेड सा वर्जन नजर आता है। आयोडीन की डेफिशिएंसी जो होती है ध्यान में रखना होता है, ये एक प्रिवेंटेबल चीज है जो कि आपको ध्यान में रखना है। एंडेमिक गॉइटर जो होता है इससे कॉज होता है, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, What is the generation of the computers which was built with VLSI technology and microprocessor? Generation आपको बतानी है कि कौन सी जनरेशन है। कमेंट सेक्शन में लिखकर अभी ये भी बताइएगा अभी फिलहाल कौन सी जनरेशन चल रही है। तो VLSI यानी very large scale integrated circuits, वो और माइक्रो प्रोसेसर जो है ये कौन सी जनरेशन के पार्ट हैं, तो ये है फोर्थ जनरेशन, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who will be the chairman of the World Health Organization Executive Board? विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष कौन होंगे, तो वो आपको यहाँ पर बताना है। सही आंसर इसका डॉक्टर हर्षवर्धन, तो बी जो है इसका सही आंसर है। डॉक्टर हर्षवर्धन जो है union health minister doctor Harshvardhan जो है वो चेयरमैन नियुक्त होंगे डब्ल्यू एच ओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के, तो ये आपको ध्यान में रखना है। एग्जीक्यूटिव बोर्ड में कौन-कौन है, देखिए 34 टेक्निकली क्वालिफाइड जो है मेंबर्स इसमें नियुक्त किए जाते हैं तीन साल के टर्म के लिए। तीन साल के टर्म के लिए नियुक्ति 34 टेक्निकली क्वालिफाइड लोगों की इसमें की जाती है। जो चेयरमैन की पोजीशन इसमें होती है वो एक साल के लिए रखी जाती है, उसी रीजनल ग्रुप में से तय किया जाता है। इसका मुख्य रूप से उद्देश्य ये रहता है कि बोर्ड के सभी मेंबर्स डिसीजंस और पॉलिसीज बनाते हैं हेल्थ असेंबलीज को लेकर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तेरह, आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो कुचिपुड़ी, ओडिसी, भरतनाट्यम या फिर कथकली। तो कौन सा है देखिए, ए कुचिपुड़ी जो है इसका सही आंसर है। यहाँ पे आप तस्वीर में इसको देख सकते हैं। कुचिपुड़ी जो है 11 मेजर इंडियन क्लासिकल डांसेस में आता है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसकी शुरुआत कुचिपुड़ी जो एक विलेज है और आंध्र प्रदेश का, वहां से इसकी शुरुआत हुई। डांस ड्रामा परफॉर्मेंस है, हिंदू संस्कृत टेक्स्ट जो है नाट्य शास्त्र से इसको लिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तस्वीर में इसका पोस्चर वगैरह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, the Hutti gold mines are located in the state of. तो हट्टी स्वर्ण खदान किस राज्य में स्थित है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो कहाँ पर सिचुएटेड है ये? कर्नाटका में। तो ए जो है इसका सही आंसर है, ये रायचूर डिस्ट्रिक्ट जो है, रायचूर डिस्ट्रिक्ट जो है कर्नाटका का, वहां पर प्री अशोकन टाइम पीरियड से जो है ये वहां पर सिचुएटेड है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। Who said patriotism is religion and religion is love for India? ये कथन आपको बताना है किसने कहा। देशभक्ति धर्म है और धर्म भारत के लिए प्यार है, ये आपको बताना है। स्टेटमेंट किसके द्वारा जो है दिया गया है? डी बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा ये स्टेटमेंट जो है दिया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में सबसे प्राचीन है? नीलगिरी, अरावली, सतपुरा या फिर वेस्टर्न घाट्स। तो सबसे प्राचीन श्रृंखला आपको यहाँ पर बतानी है तो वो है अरावली। अरावली जो है ओल्डेस्ट माउंटेन रेंजेस है इंडिया की, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीएच वैल्यू, सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच मान आपको बताना है किसके बीच में रहता है, तो वो रहता है 7.35 से लेकर 7.45 तक। क्या होगा अगर पीएच आपका कम होगा या ज्यादा होगा? तो देखिए अगर आपका पीएच जो है वो 7.35 और 7.45 से आगे या पीछे होता है तो या तो वो थोड़ा एसिडिक होगा या थोड़ा अल्कलाइन होगा। उससे भी आगे अगर बढ़ता है तो व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the procedure for impeachment of the president of India, ये आपको बताना है भारत में राष्ट्रपति का महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये किस अनुच्छेद में किया गया है? ये दिया गया है आर्टिकल नंबर 61 में। तो आर्टिकल नंबर 61 क्या कहता है कि अगर पार्लियामेंट में इंपीचमेंट प्रोसीजर शुरू करना है तो टू थर्ड से ज्यादा की मेजोरिटी जो है हर एक हाउस की रिक्वायर्ड होगी, तभी जो है प्रेसिडेंट के खिलाफ जो है इंपीचमेंट शुरू की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, प्रश्न number 19, who founded the Indian National Party in Berlin during 1914? तो 1914 में आपको बताना है इंडियन नेशनल पार्टी ने बर्लिन में किसके द्वारा इसकी स्थापना जो है की गई थी? तो ये स्थापना जो है की गई थी चंपकरमम पिल्लई के द्वारा ये स्थापना जो है की गई थी। आपको ध्यान में रखना है। तो इनके द्वारा जो इंडियन नेशनल पार्टी है बर्लिन में 1914 में इसकी शुरुआत की गई थी। इनके अलावा जो है लाला हरदयाल, तारकनाथ दास, मोहम्मद बारकतुल्ला, राजा महेंद्र प्रताप, वीरेंद्र चट्टोपाध्याय, तो ये सभी जो लोग हैं इनके साथ जुड़े हुए थे जब इन्होंने इसकी स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर 20, नेपाल का राष्ट्रीय खेल इसमें से कौन सा है? तो अब वो आपको बताना है डांडी बायो या फिर वॉलीबॉल, क्रिकेट, फुटबॉल। आपको बताना है नेशनल गेम नेपाल का इनमें से कौन सा है, तो वो है वॉलीबॉल। यहाँ आप तस्वीर में देख सकते हैं वॉलीबॉल जो है इनका नेशनल गेम है। और ये कब इसका नेशनल गेम बनाया गया है, डेट भी आप ध्यान में रख सकते हैं, 23 मई 2017 में इसको जो है इनका नेशनल गेम बनाया गया है। चलिए अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं। Who is the founder and CEO of SoftBank? SoftBank का फाउंडर एंड सीईओ आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो वो आपको देखिए सही आंसर इसका बताइए, सही आंसर है इसका मासायोशी सोन। सो सी जो है इसका सही आंसर है। ओके, मास योशी सोन जो है, ये जो है कोरियन जापानीज टेक्नोलॉजी एंटरप्रेन्योर रहे हैं, इन्वेस्टर रहे हैं, फिलेंथ्रोपिस्ट रहे हैं। इसके अलावा सीईओ है जापानीज होल्डिंग कंपनी जो कि सॉफ्ट बैंक है। इसके अलावा सॉफ्ट बैंक मोबाइल और चेयरमैन है यूके बेस्ड उसकी आर्म होल्डिंग है। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। बजरंग पूनिया, आपको बताना है ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये रेसलिंग के साथ संबंधित है, ये आपको ध्यान में रखना है। फ्री स्टाइल रेसलिंग की अगर बात की जाए तो 65 केजी वेट में ये कंपीट करते हैं। इसके अलावा इन्होंने तीन जो है मेडल्स वर्ल्ड जो रेसलिंग चैंपियनशिप्स है उसमें अपने नाम दर्ज कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये पुरस्कार दिया जाता है साहित्य में, यानी लिटरेचर में ये अवार्ड जो है दिया जाता है। इंडियन लिटरेसी के लिए बात की जाए तो हर साल एनुअली इस अवार्ड को जो है ऑथर्स को दिया जाता है उनके आउटस्टैंडिंग कॉन्ट्रीब्यूशंस के लिए। ओके, चलिए अगले यहाँ पर आप तस्वीर में देख सकते हैं भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है इस तरह से इस ये जो है साइटेशन दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कामसूत्र वाज रिटन बाय, ये आपको बतानी है इसकी रचना किसके द्वारा की गई? तो इसकी रचना जो है वात्स्यायन द्वारा की गई। तो सी जो है इसका सही आंसर है। ये एक एंशिएंट इंडियन फिलोसोफर रहे हैं जिन्होंने इसकी जो है कामसूत्र की राइटिंग की है, ध्यान में रखना है। पाटलिपुत्र जो है मॉडर्न डे पटना की अगर बात की जाए, वहां पर जो है इन्होंने थर्ड सेंचुरी के अराउंड ये रहते थे, तब इन्होंने ये बुक जो है लिखी थी। चलिए अगले प्रश्न के यहाँ पर बात करते हैं। What is the crematorium of Lal Bahadur Shastri called? तो आपको बताना है उनकी समाधि को किस नाम से जाना जाता है, तो उसको कहते हैं विजय घाट। साथ में अपने आंसर जरूर टेली करते रहिएगा कितने क्वेश्चंस आपके सही जा रहे हैं। जिनको लग रहा है अगर आंसर्स आसान है, क्वेश्चंस इजी पूछे जा रहे हैं, दैट मींस उनके आज 50 में से 50 अटेन हो सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर आप देखते हैं इसका सही आंसर है विजय घाट, ये ध्यान में रखना। और एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, सेकंड प्राइम मिनिस्टर रहे हैं लाल बहादुर शास्त्री जी, तो ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 26, who is the author of the book no full stops in India? No full stops in India के लेखक का नाम आपको यहाँ पर बताना है, तो इसका सही आंसर है मार्क टोली। मार्क टोली जो है इसका सही आंसर है। सर विलियम मार्क टूली जो एक ब्रिटिश इंडिया में पैदा हुए थे 1935 में, तो ये जो है चीफ ऑफ ब्यूरो 20 इयर्स के लिए रहे बीबीसी पे नई दिल्ली में। इसके अलावा इनको काफी जो है अवार्ड्स दिए गए थे इंडिया में। इन्होंने बुक जो लिखी no full stops in India. इसके अलावा इसमें जो 10 एसेज जो है क्रॉनिकल्स लिखे गए हैं ऑथर्स की लाइफ इंडिया में किस तरह से रही उसके ऊपर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, In the human body which gland is known as the master gland? Master gland आपको बताना है किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, तो वो कौन सी ग्लैंड है आपकी? पिट्यूटरी ग्लैंड। यहाँ पर आप तस्वीर में देख सकते हैं, देखिए तो पिट्यूटरी ग्लैंड की अगर बात की जाए, इसको मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। एंडोक्राइन सिस्टम का अभिन्न अंग है ये, हमारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स का मेजर कंट्रोल करता है। पिट्यूटरी ग्लैंड की अगर बात की जाए, एक मटर के दाने से ज्यादा बड़ा नहीं होता, ये हमारे ब्रेन के बिल्कुल जस्ट नीचे वाले पार्ट पर लोकेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर 28। Which of the following elements is a metalloid? Metalloid इसमें से आपको बताना है कौन सा जो तत्व है उपधातु है इसमें से, फॉस्फोरस, कार्बन, मैंगनीज या फिर सिलिकॉन। इसमें से आपको बताना है कौन सा जो है एक मेटलॉइड है। मेटलॉइड्स कौन से होते हैं? मेटलॉइड्स जैसे कि आपका boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium, ये सभी जो है ये एलिमेंट्स आपके मेटलॉइड्स की कैटेगरी में आते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। ये सभी मेटल जो मेटलॉइड्स होते हैं ये मेटल और नॉन मेटल के बीच में लाई करते हैं, यानी इनके पास मेटल्स नॉन मेटल्स दोनों की प्रॉपर्टीज जो है अवेलेबल होती हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? देखिए इसमें सही आंसर है आपका सिलिकॉन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। Next question, monomer of Teflon. Teflon polymer का आपको मोनोमर बताना है यहाँ पर। तो इसका मोनोमर कौन सा है? टेट्राफ्लोरोइथेन इसका मोनोमर है। तो ए जो है इसका सही आंसर है, ध्यान में रखिएगा। टेफ्लॉन एक पॉलीमर है जो कि बहुत सारे छोटे मोनोमर्स को ज्वाइन करके, मोनोमर मतलब सिंगल यूनिट, उसको ज्वाइन करके बनाया जाता है। अगर हम बात करें टी एफ ई टेट्राफ्लोरोइथेन, इसको ज्वाइन करके पॉलीमराइज इसको किया जाता है और इसको टेफ्लॉन कहा जाता है, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, प्रश्न नंबर 30, which index focuses on the price of goods traded between corporations rather than the goods bought by consumers? कौन सा सूचकांक उपभोक्ताओं द्वारा खरीदे गए माल के बजाय निगमों के बीच व्यापार किए गए माल की कीमत पर केंद्रित होता है, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर है होलसेल प्राइस इंडेक्स। ठीक है, तो थोक कीमत सूचकांक जो है इसका सही आंसर है। ओके, तो सी जो है इसका सही आंसर है। क्लियर है सभी को? तो होलसेल प्राइस इंडेक्स की बात की जाए, डब्ल्यूपीआई जो है ये वो इंडेक्स है जो कि मेजर करता है, ट्रैक करता है कितना चेंज हो रहा है प्राइस ऑफ गुड्स में। तो ये आपको ध्यान में रखना है। रिटेल लेवल की स्टेज से पहले का ये स्टेज है जब गुड्स जो है बेचे जाते हैं बल्क में, जो इनकी ट्रेडिंग जब की जाती है तब जो है, तब जो उसको इंडेक्स नापा जाता है, that is wholesale price index. तो ये आपके कंज्यूमर्स के प्रोडक्ट खरीदने से पहले का इंडेक्स है, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, the first law officer of the government of India is, Bharat सरकार का पहला कानून अधिकारी आपको बताना है कौन सा होता है, तो वो होता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, भारत के महान्यायवादी जो है इसका सही आंसर है, ये आपको ध्यान में रखना है। जो अगर हम बात करें अटॉर्नी जनरल का, तो ये जो होते हैं फर्स्ट लॉ ऑफिसर होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। इसके अलावा ये लीगल एडवाइजर भी होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा, लीगल एडवाइजर होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए। ओके, सेंट्रल गवर्नमेंट को ये हिदायतें भी देते हैं। साथ में जब भी कोई, अ, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जब केस लगता है तो ये गवर्नमेंट के बिहाफ पे लॉयर के रूप में पेश होते हैं। तो ये सारी बातें आपको इसमें ध्यान में रखनी है। चलिए अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर 32। In context of plate tectonics who was the first man to use the term plate? Plate term आपको बताना है, प्लेट टर्म के संदर्भ में, प्लेट टेक्टोनिक्स के संदर्भ में ये जो टर्म है प्लेट, ये टर्म किसके द्वारा इस्तेमाल में लाई गई थी? तो ये जो टर्म है सबसे पहले इसको इस्तेमाल में लाया गया था जे टी विल्सन के द्वारा। उन्होंने इस टर्म का इस्तेमाल जो है अपनी चीजों में करना शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कौन सी गैस अपनी ठोस अवस्था में ड्राई जो आइस के नाम से जानी जाती है, तो वो कौन सी होती है? सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। तो डी जो है इसका सही आंसर है। ड्राई आइस जो होती है सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होती है। यहाँ पे आप तस्वीर में देख सकते हैं, तो ये एक कूलिंग एजेंट की तरह काम करती है। ओके, कूलिंग एजेंट की तरह काम करती है। इसकी मुख्य रूप से एडवांटेज क्या है? बेहद कम तापमान पे जो है लोअर टेम्परेचर ये अटेन कर सकती है अगर आप बर्फ की कंपैरिजन करें। अगर एक आइस जो है आप बर्फ से बन, वाटर से बना रहे हैं और एक आप कार्बन डाइऑक्साइड ड्राई आइस के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ज्यादा लोअर टेम्परेचर पर स्टेबल जो है वो ड्राई आइस होगी, यानी कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ज्यादा स्टेबल होगी। तो ये ध्यान में रखिएगा। इसका मुख्य रूप से इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? मान लीजिए फ्रोजन फूड की आप बात करते हैं, ठीक है, फ्रोजन फूड इस्तेमाल करते हैं, सफल के मटर खरीदते हैं या फिर कोई भी आप जो है मक्केन के पैकेट्स खरीदते हैं, तो जितने भी आपके फ्रोजन फूड्स को आपको प्रिजर्व करना है, मान लीजिए मैकेनिकल कूलिंग और किसी भी तरीके की आपके पास अगर उपलब्ध नहीं है, तो आप वहां पे इसको कूलिंग एजेंट की तरह इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसकी कूलिंग जो है 18 से 24 घंटे तक बरकरार रहती है, तो ये स्टोरेज के लिए बहुत जो है उपयोगी साबित होता है। आजकल बहुत जो है बॉश वगैरह के फ्रिजेस में इस तरह का एक स्ट्रक्चर जो है अवेलेबल होता है कूलेंट्स के रूप में, ताकि जो है इंजेक्शंस वगैरह को आप इजीली जो है लाइट जाने पे भी अच्छे से स्टोर कर सकते हैं। ये वही सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है जो हम एक्सहेल कर रहे हैं, जो प्लांट्स जो है फोटोसिंथेसिस के लिए इस्तेमाल में ला रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, Question number 34, index of industrial production is compiled and released by, तो आईआईपी आपको यहाँ पर बताना है किसके द्वारा संकलित किया जाता है और किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये किया जाता है सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस के द्वारा, केंद्रीय सांख्यिकीय के कार्यालय के द्वारा इसको जो है नियंत्रित किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, which of the following vitamins is soluble in water, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए विटामिन, हाँ, अगर हम बात करें ए, डी, ई और के, ये ऐसे विटामिन हैं जो कि इनसॉल्युबल होते हैं। तो इसके अलावा जो भी बचे आपके विटामिन वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। विटामिन ए, डी, ई, के, ये चार जो है ये इनसॉल्युबल है इन वाटर में, इसके अलावा जितने भी हैं वो सभी वाटर में सॉल्युबल होते हैं। ओके, तो इसका सही आंसर क्या है? Vitamin B twelve. Vitamin B twelve की अगर बात करें तो जो भी विटामिन है, जैसे आपका एस्कॉर्बिक एसिड है, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड है, एस्कॉर्बिक एसिड कौन सा है? जैसे आपका विटामिन सी हो गया, इसके अलावा आपका थायमिन है, ठीक है, इसके बाद राइबोफ्लेविन, अक्षय कुमार एड में भी इसको जो है ग्रीन टी की एड में राइबोफ्लेविन का इस्तेमाल शब्द का करता है, नाइसिन है, विटामिन बी सिक्स है, ठीक है, पैरिडॉक्सिन है, या फिर आपका फोलासिन है, विटामिन बी ट्वेल्व, बायोटिन लोग जो है एजिंग को जो है कंट्रोल करने के लिए बायोटिन का इस्तेमाल करते हैं। ये सभी जो चीजें हैं ये आपका पानी में सॉल्युबल है, तो वो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। वाटर सॉल्युबल जो है आपके ये विटामिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, प्रश्न नंबर 36, which panel set up by the government of India suggested total decontrol of the sugar industry? Bharat सरकार द्वारा गठित किस पैनल ने चीनी उद्योग के पूर्व विनियंत्रण का सुझाव दिया था, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ये रंगाराजन पैनल के द्वारा दिया गया था। तो सी जो है इसका सही आंसर है। ये पैनल जो है 2012 में इसका गठन जो है किया गया था ताकि जो है, उस समय पार्शियल डी कंट्रोल जो है शुगर का किया जा सके। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, price discrimination is a feature of, मूल्य निर्णय किसकी एक विशेषता है वो आपको बताना है। तो ये एक मोनोपोली यानी एकाधिकार की जो है एक फीचर है, ध्यान में रखना है। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की बात की जाए तो क्या होता है, ये एक तरह का एक प्राइसिंग स्ट्रेटजी होता है, ठीक है। तो इस प्राइसिंग स्ट्रेटजी में क्या होता है, जो बहुत ज्यादा बड़े सिमिलर गुड्स होते हैं, सर्विसेज होते हैं, उनका जो है प्राइसिंग डिफरेंट कर दिया जाता है अगर सेम प्रोवाइडर जो है अलग-अलग मार्केट्स को डील कर रहा है, ठीक है। मोनोपोलीज में ही इस तरह की प्रैक्टिस जो है डिस्क्रिमिनेशन की की जा सकती है। अगर हम वैसे बात की जाए कॉम्पिटेटिव प्राइस की तो वहां पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन आप फॉलो नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, जहां पे मोनोपोली होती है वहीं पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है which of the following is a viral disease of plants. Plants का वायरल डिसीज आपको यहाँ पर बताना है कौन सा है। आलू का मुरझाना, केले में बंची टॉप, या फिर सिट्रस कैंकर, या फिर ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन, कपास में ब्लैक आर्म। तो कौन सा जो है एक वायरल डिसीज माना जाता है प्लांट्स के लिए? तो इसका सही आंसर है केले में बंची टॉप। ये जो है बी जो है इसका सही आंसर है, ध्यान में रखिएगा। बंची टॉप जो होता है ये एक तरह का डिसीज होता है, बनाना वायरस भी इसको बोला जाता है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, इसको बनाना वायरस बोला जाता है। ये इससे क्या होता है, अगर प्लांट बनाना में इस तरह की प्रॉब्लम हो जाए तो उसकी ग्रोथ रुक जाती है, वो बढ़ नहीं पाता, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होता है, जो उसके पत्ते होते हैं वो एक बंच में इकट्ठे होते हैं, फैल नहीं पाते, बंच में इकट्ठे होते हैं। बंच में इकट्ठे होने का एक उदाहरण आपको देती हूँ, जैसे आपका गुलाब का फूल है, आपने देखा होगा उसमें पेटल्स जो है इस तरह से इकट्ठे हो रखे होते हैं। सेम वे अगर आपका हम बात करें यहाँ पर जो ये ड्राफ्टिंग होती है, ठीक है, ये पौधे की ग्रोथ जो रुक जाती है, ठीक है, इसमें ये वायरल डिसीज में जब आप केले में बंची टॉप की बात करते हैं तो क्या होता है, जो उसके पत्ते हैं वो खुल नहीं पाते, फैल नहीं पाते, उठ नहीं पाते, वो बंच बना लेते, इकट्ठे हो जाते हैं रोज फ्लावर की तरह। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, the concept of root pressure was proposed by, तो मूल दाब की आपको बताना है अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी, ये आपको बताना है। तो ये जो धारणा है ये दी गई थी स्टीफन हेल्स के द्वारा। ए जो है इसका सही आंसर है रूट प्रेशर जिसको आप बोलते हैं। रूट प्रेशर का जो कंसेप्ट है, जितना भी आप बात करें हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो डेवलप होता है रूट्स में, ठीक है, किस तरह से रूट्स में जो पानी की सिंचाई जो है प्लांट्स के शूट तक जो की जाती है, वो जो कंसेप्ट है रूट प्रेशर का स्टीफन हेल्स के द्वारा दिया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको बताना है कहाँ पर ये स्थित है। तो ये जो एयरपोर्ट है ये आपका हैदराबाद में सिचुएटेड है, ये ध्यान में रखिएगा। इस एयरपोर्ट को हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ये आप चीज जो है ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा ये जो है एयरपोर्ट डाउनटाउन हैदराबाद आंध्र प्रदेश में सिचुएटेड है। इसके अलावा एक चीज और इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो चीज आपको ध्यान में रखना है, जो ये सेकंड ऐसा यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, सेकंड पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का ऐसा वेंचर है। सेकंड क्यों है? क्योंकि फर्स्ट जो है दैट इज आपका कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, which country has decided to change its currency to Toman? तो तोमान आपको बताना है किस कंट्री ने अपनी करेंसी को बदल के तोमान कर दिया गया है। बेहद जो है अभी लेटेस्ट खबरों में जो है चल रहा है। तो ये ए ईरान जो है इसका सही आंसर है। देखिए ध्यान में रखिएगा, ईरानियन लॉ मेकर्स ने अपनी करेंसी को जो है रियाल से बदल के तोमान रखने का फैसला जो है कर दिया है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्या होगा, नई करेंसी के तहत दस हजार रियाल जो है एक तोमान के बराबर माने जाएँगे, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा, दस हजार रियाल एक तोमान गिना जाएगा। ओके, चलिए इससे क्या होगा, जो चार जीरोस हैं इसकी रिडक्शन करने में सहायता होगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, the constitution of India was adopted by, तो आपको बताना है adopted on, constitution of India जो है कब अडॉप्ट किया गया था, तो इसका सही आंसर क्या है, इसको अडॉप्ट किया गया था 26 नवंबर 1949। तो बी जो है इसका सही आंसर है, ध्यान में रखिएगा। अब यही डेट क्यों चुनी गई, तो ये दिन जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा अडॉप्ट किया गया था 26 नवंबर, और 26 जनवरी 1950 में जो है इसको लागू किया गया था। और 26 जनवरी की डेट ही क्यों चुनी गई थी, क्योंकि इस दिन जो है पूर्ण स्वराज जो है इसकी डिक्लेरेशन की गई थी 1930 में, तो इसलिए इसी दिन को जो है चुना गया था। एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। Make in India initiative was launch in which year by our honourable prime minister Shri Narendra Modi. तो नरेंद्र मोदी द्वारा मेक इन इंडिया इनिशिएटिव किस सन में लॉन्च किया गया था? तो ये 2014 में लॉन्च किया गया था। 25 सितंबर को 2014 में ये जो है लॉन्च किया गया था। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? ज्यादा से ज्यादा स्किल एनहांसमेंट करना, ज्यादा से ज्यादा जॉब क्रिएशन करना, 25 सेक्टर्स जो इकोनॉमी के हैं उनमें जॉब क्रिएशन को जो है तवज्जो देना। इससे क्या है, पूरे जो इंडिया को ट्रांसफॉर्म करना, ग्लोबल डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में इंडिया को कन्वर्ट करने के लिए इसको जो है शुरू किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, SI unit of luminous intensity is, तो ये आपको बताना है प्रकाशीय तीव्रता की एसआई इकाई इसमें से कौन सी है, ल्यूमन, कैंडेला, पार्सेक या फिर मोल। यहाँ पे आपको बताना है ल्यूमिनस इंटेंसिटी की एसआई यूनिट, तो कैंडेला जो है इसका सही आंसर है, यानी बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। ओके, डिनोट किससे किया जाता है इसको? इसको सीडी से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, question number 45, dash produces white blood cells. White blood cells आपको बताना है किसके द्वारा निर्माण किया जाता है इसका, तो ये बोन मैरो में इसका निर्माण जो है किया जाता है। अगर आप बात करें रेड ब्लड सेल्स की, व्हाइट ब्लड सेल्स की, प्लेटलेट्स की, तो इन सभी चीजों का निर्माण कहाँ पे किया जाता है? बोन मैरो में। बोन मैरो क्या है? बोन मैरो जो है एक आपका सॉफ्ट फैटी टिश्यू है, ये आप ध्यान में रखिएगा, एक सॉफ्ट फैटी टिश्यू है हमारी बोन कैविटी के अंदर। ये चीज यहाँ पर आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात, व्हाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो हमारे फाइटर सेल्स होते हैं, तो इनको बढ़ाया जा सकता है अगर आप जो है इस तरह की चीजों का इस्तेमाल करें, जैसे ब्रिंजल खाना, ठीक है। इसके अलावा आप अगर ग्रीन टी का उपयोग करते हैं तो इन सारी चीजों से आपके व्हाइट ब्लड सेल्स में जो है बढ़ोतरी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, question number 46, Who discovered the electromagnetic nature of light? किसने प्रकाश की विद्युत चुंबकीय प्रकृति की खोज की? स्नेल, न्यूटन, मैक्सवेल या फिर यंग। तो किसने जो है ये खोज की? सी मैक्सवेल जो है इसका सही आंसर है, ये ध्यान में रखिएगा, एकदम सही। चलिए, तो सी जो है इसका सही आंसर है। तो थ्योरी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जो है वो मैक्सवेल द्वारा नाइनटीन्थ सेंचुरी में जो है इसकी, अ, जेम्स क्लार्क मैक्सवेल द्वारा ये पेशकश की गई थी। सिंगल थ्योरी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर ऑफ लाइट की जो उन्होंने दी थी, ये आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैक्सवेल इक्वेशन फिजिक्स की क्लासेस में भी बहुत डिस्कस कर चुके हैं उसको इलेबोरेटिव तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, प्लीज एक चीज ध्यान में रखिएगा, लेक्चर को शेयर जरूर करना मत भूलिएगा। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 47 यहाँ पर देखिए, किस तारीख को गांधी ने अपनी दांडी यात्रा की शुरुआत की थी? तो वो आपको डेट यहाँ पर बतानी है। तो ये शुरुआत की गई थी 12 मार्च को। ये ए जो है इसका सही आंसर है, ये आपको ध्यान में रखना है। 12 मार्च 1930 में महात्मा गांधी जी ने अपने साबरमती आश्रम से जो है अहमदाबाद में शोर जो है, डांडी का शोर, वहां पर जो है ये यात्रा जो है शुरू की गई थी। क्यों स्टार्ट की गई थी? क्योंकि उन दिनों जो है गवर्नमेंट ने सॉल्ट टैक्स जो है अनिवार्य कर दिया था कि सभी को, सॉल्ट बनाने वाले को, सॉल्ट बेचने वाले को, खरीदने वाले को, सभी को जो है सॉल्ट टैक्स देना पड़ेगा। उसके तहत जो है ये इसको कंट्रोल में लाने के लिए उन्होंने ये यात्रा शुरू की गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं, स्पॉट द एनर्जी करेंसी। तो ये आपको बतानी है, ऊर्जा मुद्रा का चयन करें। बताइए एएनपी, एएमपी, एटीपी, एडीपी। तो कौन सा इसका सही आंसर है? एटीपी इसका सही आंसर है। तो एनर्जी जो है जो लिबरेट होती है, हम बात करते हैं उसको एटीपी में डिनोट करते हैं। मान लीजिए जो सेल्स हैं वो रिएक्शन जब करते हैं तो जो एनर्जी जो रिलीज होती है वो फॉस्फेट ऑक्सीजन ग्रुप के रूप में होती है, ठीक है, फॉस्फेट ऑक्सीजन ग्रुप के रूप में होगी तो उसको क्या बोलते हैं? एडिनोसिन डाइफॉस्फेट एडीपी। और एडीपी की जो एनर्जी जब सेल से रिलीज होगी उसको बोलते हैं एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, What is the national bird of China? तो देखिए हर हमारे आजकल के लेक्चर्स में चाइना बहुत आ रहा है, ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चंस एग्जाम टाइम से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इसके। नेशनल बर्ड ऑफ चाइना आपको यहाँ पर बताना है कौन सा है, तो वो है रेड क्राउड क्रेन जो है इसका सही आंसर है। यहाँ आप तस्वीर में इसको देख सकते हैं, national bird of China red crowned crane. यहाँ पे आप इसका मुंह देख सकते हैं, रेड कलर का होता है। ये एक जापानीज क्रेन भी इसको कहा जाता है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, इसको जापानीज क्रेन भी कहा जाता है जापान में। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट की बात की जाए, मंचूरिया लोग जो है इसको क्राउन्ड क्रेन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, What is the currency of Ethiopia? Ethiopia की मुद्रा आपको यहाँ पर बतानी है कि कौन सी है। तो यहाँ पे जो मुद्रा इस्तेमाल में लाई जाती है उसको कहते हैं बिर। चलिए कमेंट सेक्शन में लिखकर यूरो कहाँ पे इस्तेमाल होता है, केडी कहाँ इस्तेमाल होता है, कोरोना कहाँ इस्तेमाल होता है। ये कोरोना नहीं, जो नॉर्मल कोरोना यूनिट है वो कहाँ पे इस्तेमाल होती है, जरूर लिखकर बताइएगा। चलिए यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं बिर जो यूनिट है वो इस्तेमाल यहाँ पे इथोपिया में लाई जाती है। ठीक है, so that's all for today, thank you.